Main Ayodhya hun. आज की कड़ी में सुनिए, दौड़ा दौड़ा कर अर्धसैनिक बलों ने कार सेवकों पर दागी गोलियाँ। लेखक हैं दैनिक भास्कर के नेशनल एडिटर नवनीत गुर्जर। 30 अक्टूबर की सुबह अयोध्या आशंका और अनिश्चितता से घिरी हुई थी। हालात किसी के काबू में नहीं थे। मुख्यमंत्री मुलायम सिंह ने घोषणा कर रखी थी कि यहाँ कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता, फिर भी कार सेवक आधम के। दरअसल राज्य पुलिस का कार सेवकों से व्यवहार दोस्ताना था। तब का एक किस्सा बड़ा मशहूर है। उत्तर प्रदेश के सोहावल के पास राजमार्ग बंद था। वहाँ तैनात दरोगा से कार सेवकों ने मिन्नतें की, लेकिन दरोगा जी टस से मस नहीं हुए। बोले, सरकार का आदेश है, इस सड़क से कोई परिंदा भी नहीं जा सकता। मैं इस बात का कड़ाई से पालन करूँगा, लेकिन सड़क से उतरकर कोई खेत के रास्ते जाए तो मैं उन्हें क्यों रोकूँगा भला। बस कार सेवक खेतों के रास्ते आगे बढ़ गए। खैर, 30 अक्टूबर को रात ढाई पौने तीन बजे से कार सेवकों का सरयू किनारे पूर्णिमा स्नान शुरू हो गया था। सुबह नौ बजे कार सेवक और साधु स्नान कर छोटे छोटे समूहों में विवादित परिसर की ओर बढ़े। सुरक्षा बलों ने परिसर से एक किलोमीटर दूर तक का क्षेत्र सील कर रखा था। गलियों के मुहाने और हनुमानगढ़ी के पास पुलिस चौकियाँ बनाई गई थी। कार सेवकों ने इन चौकियों के आसपास डेरा जमाया। सुरक्षा जवान खदेड़ने आते तो कार सेवक वहीं सड़क पर बैठ जाते। भीड़ जमती देख आँसू गैस के गोले छोड़े गए। लाठी चार्ज भी हुआ, लेकिन कार सेवक डटे रहे। तभी अर्धसैनिक बलों ने अचानक गोलियाँ दागी। गली कूचों में दौड़ा दौड़ा कर कार सेवकों को गोलियों का निशाना बनाया गया। प्रशासन की ये कार्रवाई इतनी बर्बर और निर्मम थी कि घायलों को उठाने की भी किसी को इजाजत नहीं दी गई। वे वहीं सड़क पर पड़े तड़पते रहे। इससे पहले पिछले नौ दिन से सरकार अशोक सिंघल को गिरफ्तार करने के लिए कोना कोना छान रही थी, लेकिन सिंघल 29 नवंबर को ही अयोध्या पहुँच गए थे। संघ प्रमुख रज्जू भैया, विहिप अध्यक्ष विष्णु हरि डालमिया, महंत अवैद्यनाथ को रास्ते में ही गिरफ्तार कर लिया गया था। अटल जी लखनऊ एयरपोर्ट पर गिरफ्तार कर लिए गए। 30 अक्टूबर को श्रीश चंद्र दीक्षित सिंघल के साथ ही अयोध्या में प्रकट हुए। ये 30-40 कार सेवकों के घेरे में रहते थे। जब कुछ कार सेवक परिसर में घुस गए तो दीक्षित ने प्रशासन से उन्हें वापस भेजने के लिए अपील करने की अनुमति मांगी। दीक्षित और सिंघल को चबूतरे से अपील की इजाजत मिली। उनके भीतर जाते वक्त कई कार सेवक परिसर में घुस गए। अचानक कार सेवकों की संख्या हजारों में हो गई। ये तोड़ फोड़ मचाते हुए गुंबदों पर चढ़ गए। पहले तीनों गुंबदों में छेद किए और फिर उन पर झंडे गाड़ दिए। फिर फुर्ती से नीचे उतर आए।
इनका नेतृत्व दीक्षित के अलावा महंत नृत्य गोपाल दास, संत वामदेव और महंत परमहंस रामचंद्र दास कर रहे थे। भीड़ के आगे प्रशासन कुछ नहीं कर पा रहा था। हालाँकि थोड़ी ही देर में सब तितर बितर हो गए। सिंघल के घायल होने की खबर फैलने से दोपहर करीब दो बजे कार सेवक फिर बेकाबू हुए। इन्होंने एक तरफ़ की दीवार गिरा दी। दो युवक गुंबद पर चढ़ गए। ध्वज को ठीक से लगा रहे थे। तभी सीआरपीएफ ने गोली चलाई। दोनों नीचे आ गिरे। इसके बाद कार सेवक पीछे की नींव खोदने लगे। फिर गोलियाँ चली। ग्यारह बारह कार सेवक यहाँ भी मारे गए। इसके बाद भारी हिंसा हुई, लेकिन बड़ा स्थान मंदिर के पास अर्धसैनिक बलों ने गोलियाँ चलाने का प्रशासन का आदेश मानने से इनकार कर दिया। कार सेवक सुरक्षा जवानों के पाँव छूते, जवान पीछे हटते और कार सेवक आगे बढ़ते। भारी उकसावे के क्षणों में पीएसी यानी प्रादेशिक सशस्त्र बल के दो वर्दीधारी जवानों ने भी कार सेवा शुरू कर दी थी। प्रशासन के कान खड़े हुए। उसने पीएसी के जवानों को परिसर के भीतर से हटा दिया। आज के अंक में इतना ही। कल सुनिए अयोध्या गोलीकांड के खिलाफ कई शहरों में हुए दंगे।